हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि 2 महीने से पीरियड नहीं आ रहे तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, और 2 महीने से पीरियड नहीं आ रहे तो उसके क्या-क्या रीजन हो सकते हैं, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से ज़रूर देखें ताकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ वो चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आए। क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा वीडियो देखा फिर स्किप कर दिया, फिर स्किप कर दिया, फिर उसी में से कमेंट्स करते हो कि मुझे क्या करना है, मुझे ये टी पीना है तो कितने दिन पीना है। ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करें, ठीक है। वीडियो को ध्यान से देखना है आपको। आ, बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं कि मैडम मेरा 2 महीने से पीरियड नहीं आया, मुझे कोई दवाई बता दीजिए, मुझे कोई उपाय बता दीजिए। तो देखिए, किसी भी पेशेंट का इस तरह से Treatment नहीं कर सकते हैं। अगर आपको Treatment लेना है तो आप या तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से जाकर के Treatment ले, नहीं जा सकते तो हमारी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके आप बात कर सकते हैं। हम बात करते हैं कि 2 महीने से पीरियड नहीं आने के क्या-क्या रीजन हो सकते हैं। सबसे बड़ा रीजन होता है प्रेगनेंसी। अगर आप सेक्सुअली एक्टिव है, चाहे आप मैरिड है या फिर अनमेरिड है, इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क इस चीज़ से पड़ता है कि अगर आप सेक्सुअली एक्टिव है, इस महीने में आप लोग कांटेक्ट में आए और आपका पीरियड मिस हो गया, तो सबसे पहले आपको जैसे ही पीरियड की डेट मिस होती है, मान लो कि 1 तारीख को आपका पीरियड आना था, नहीं आया, मिस हो गया, आज 5 तारीख हो गई, अभी भी आपका पीरियड नहीं आया, तो आपको बिल्कुल भी ये गलती नहीं करना कि मेरा तो किसी वजह से रुक गया होगा, मेरा तो ऐसा हो गया होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। आपको तुरंत प्रेगनेंसी टेस्ट करना है, प्रेगा न्यूज़ का कार्ड खरीदना है और उसमें जो इंस्ट्रक्शन दिया रहता है उसके हिसाब से आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है। अगर आपका टेस्ट नेगेटिव आता है तो फिर तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप गर्म चीजें खाना चालू करो, 8-10 दिन में, 15 दिन में आपका पीरियड आ सकता है। फिर भी आपका पीरियड नहीं आ रहा है तो आपको हर 7वें दिन में अपना एक प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर करके देखना है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि 1 तारीख मिस हो गई, 5 को मैंने टेस्ट करके देखा और वो नेगेटिव आया तो अब मेरा प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव नहीं आ सकता, ऐसा गलत प्रेमी में बिल्कुल भी मत रहिए। कभी-कभी डिले कंसेप्शन होता है, उसके कारण प्रेगनेंसी टेस्ट लेट पॉजिटिव आता है। तो सबसे पहला हमको करना है कि जब भी पीरियड मिस होता है कंफर्मेशन के लिए प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर करना है, ठीक है। प्रेगनेंसी टेस्ट आपने कर लिया, वो नेगेटिव आ रहा है, तो फिर आप कुछ गर्म चीजें खा करके आ, अपने पीरियड को लाने का ट्राई करिए, नहीं आता है तो फिर डॉक्टर से मिलकर आपको Treatment लेना है।
पीरियड नहीं आने का दूसरा कारण होता है कि कहीं आपकी बॉडी में हार्मोन इनबैलेंस तो नहीं चल रहा है। वो हार्मोन इनबैलेंस आपका थायराइड का हो सकता है, प्रोजेस्ट्रॉन का हो सकता है, एस्ट्रोजन हार्मोन्स का हो सकता है। तो हमारी बॉडी में बहुत सारे ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स का हो सकता है, प्रोलेक्टिन हो सकता है, बहुत सारे हार्मोन्स रहते हैं जिनका हर एक हार्मोन्स का अलग अलग काम रहता है। अगर उनमें कोई भी गड़बड़ी होती है तो आपका पीरियड पे सीधा सीधा असर पड़ता है। तो आ, आपको अपने डॉक्टर से बात करके क्लियर करना चाहिए कि भाई क्या वजह है जिसके कारण मेरा पीरियड डिले हो रहा है। इसके बाद में आ, कुछ और भी रीज़न होते हैं जो कॉमन रीज़न होते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा टेंशन तनाव के कारण भी आपका पीरियड डिले हो सकता है, आ, या फिर आप कोई नया काम स्टार्ट किया है या आपने एक्सरसाइज शुरू की है जिसके कारण भी पीरियड डिले हो सकता है। क्योंकि अगर आप कोई भी नया काम कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा कर रहे हो और आपकी बॉडी एक्सेप्ट नहीं कर पा रही तो नॉर्मल सी बात है कि पीरियड मिस होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, ठीक है। ऐसी कंडीशन में अगर आपके पीरियड दो चार छः महीने से डिले हो रहे हैं तो फिर ऐसे में आपको अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए। अल्ट्रासाउंड में क्लियर हो जाएगा कि भाई क्या रीज़न है पीरियड डिले होने का, कहीं आपको ओवरियन सिस्ट तो नहीं हो गई, पीसीओडी पीसीओएस तो नहीं हो गया है, या अदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही, या फिर हार्मोन का इम्बैलेंस तो नहीं चल रहा है। तो जो भी डायग्नोस होता है उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर आपको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। अभी इस वीडियो में हम बात करें कि पीरियड लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो पीरियड लाने के लिए एक तो आप हींग का पानी पीना चालू कर सकते हो। अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो हींग का पानी पीने से आपके पीरियड बहुत जल्दी आ जाते हैं। हींग की तासीर गर्म रहती है, तो आपको एक ग्लास गुनगुने पानी में आधी चम्मच से भी कम हींग का पाउडर मिक्स करके रोज सुबह खाली पेट पीना सात दिन तक। सात दिन में कभी भी आपके पीरियड आ सकते हैं, नहीं आते हैं तो सात दिन के बाद हींग का पानी बंद कर देना है। इसके बाद में हींग का पानी जिस दिन से पीते हैं उस दिन से आपको हॉट वाटर बैग में आ, से सिकाई भी करना है पेट के निचले हिस्से पे, यानी कि पेड़ों पे। आ, गर्म पानी से सिकाई करने से भी आपके पीरियड आने के चांस बढ़ जाते हैं। इसके बाद में हो सकता है कि आपको कहीं ब्लड की कमी हो रही हो तो आप अनार का, अनार और चुकंदर का मिक्स जूस भी लेना चालू कर सकते हैं और डॉक्टर की रिकमेंडेशन से आप आयरन टॉनिक टैबलेट वगैरह भी ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपने सात दिन हींग का पानी भी पी लिया, गर्म पानी के बैग से सिकाई भी कर ली, तब भी पीरियड नहीं आ रहा, तो आपको फिर से नया प्रेगनेंसी टेस्ट करना है। अगर वो टेस्ट भी नेगेटिव रहता है तो जैसे आज इस वीडियो में हम कुछ आयुर्वेदिक टैबलेट के बारे में बात करेंगे जो कि मैंसोलिन फोर्ट के नाम से आ, मार्केट में कैप्सूल अवेलेबल है। ये आयुर्वेदिक कैप्सूल होते हैं, आपको आ, बहुत सस्ते मिलते हैं। तो एक स्ट्रिप खरीद लेना है, एक पत्ते में छह कैप्सूल आते हैं।
एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को खाने के बाद में लेना है, यानी कि तीन दिन का एक कोर्स रहता है। जैसे ही आपका कोर्स खत्म होता है, एक हफ्ते में आपका पीरियड आ जाता है। यानी कि हम एग्जाम्पल के तौर पे बात करें कि एक तारीख को आपने मेंसुलिन फोर्ट कैप्सूल लेना चालू किया तो एक, दो, तीन तीन तक आपका आ, कैप्सूल खत्म हो जाएगा। दोनों टाइम खाने के बाद ही लेना है आपको। तो आपको दस तारीख तक पीरियड आने का इंतजार करना है। आपका पीरियड पांच को भी आ सकता है, सात को भी आ सकता है, आठ को भी आ सकता है, दस तक तो डेफिनेटली पीरियड आ जाता है। तो मेंसुलिन फोर्ट जो कैप्सूल है वो आयुर्वेदिक है, इसके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं, तो आप लेकर के देख सकते हैं, आपका पीरियड इजीली आ सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना है कि दो महीने से आपके पीरियड नहीं आ रहे तो क्या-क्या कारण हो सकता है, ऐसे में आपको क्या उपाय करना चाहिए और कौन सी आयुर्वेदिक दवाई लेना चाहिए जिससे कि आपका पीरियड आ सकता है। और सबसे बेटर ऑप्शन है कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर को जो भी मेडिसिन लगेगी वो आपके हिसाब से प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।